पलब से Europe अपने थी चीजर होती इसमें पहला फ्रोपरीय होती है किसी की प्रोपरिटी ओनी प休息 होने और कुछ वह आपकी और आपकी पर आपकी पास इस पहली है तो फ्रोपर्टी। आप के पास है पहली पास प्रॉपर्टी दूसरा, उस आदमीं गहर काननी तरीके है कर गया आपको दुखी मदसे को और को खाली करता है कानुनी तरीके से तो यह तो उतले spending कर रहा है और वह गलत तरीके साब का नुकसान हो गया गलत तरीके से आपने ऐसा है तो आपने दी आपने दी यह वह रॉंग फुल लोस एक आप से चुछीन के लेगा जबरतस्ती लेगा तो वह रॉंग फुल मतला गेन उसका और आपका रॉंग फुल लोस ठीके किसी ना को है मतला वो ले ली चीज अब किसी आदमी को दे दिए तो इसे रख ले कछ दिन के लिए तो आदमी भी उसमें शामिल होगा जिसको वह चीज दी जिसको पता है एले है वह यह चोरी की है यह चोरी की चैन यह पर यह हकु जोरी का मॉबायल रखक तो भी डह फाम फैसको फ़सा मिलेगे अब ऐसा हो खो अखी लिया आपको बी उसका भद्य होगा कि उसने गलत काम करा है ठीक है निकल यहां से, आपकी दुकान से आपको निकाल दे, keep out properties निकाल दिया, वो आपको wrongful loss हुआ है, जितने भी time के लिए हो, पांच गंटे के लिए, दस गंटे के लिए, वो wrongful loss मतलब wrongful loss है, ठीके, आपको जो नुक्सान हुआ है, अब temporary deprivation, तो यह, यह temporary deprivation, तो आपको थोड़े, वो थोड़े time का loss, वो loss ही है, ठीके, और wrongful उसका थोड़े time का फायदा, उसका temporary फायदा, वो भी wrongful gain है उसका, ठीके जी, अब मालो जैसे आपने किसे किसे को तो वो आपके case डाल सकता, यह, इसने मेरी चीज़े चुलाइए, तो आप wrongful loss उसका कर रहे हो, अपना wrongful गलत फायदा अपना कर रहे हो, तो उसके लिए कि आपको ससा मिलेगी, लेकिन हर जगे काम काम नहीं करता, ठीके जी, अब मालो अपना कर रहे हो, अपना wrongful गलत फायदा अपना कर रहे हो, तो उसके लिए कि आपको ससा मिलेगी, लेकिन हर जगे काम काम नहीं करता, ठीके जी, अब मालो कोई ऐसे गाडी जब्त कर रहे हैं, आपको बच्चा चला रहा है, तो वह गाडी जब्त कर लेता है, तो वह गाडी तो आपकी है, लेकिन वह कानूनन हख उसका है, कि भिया काम करें, कि आपको गलत काम करने से. रह पराद नहीं कहलाएगा जैसे पुलिस को किसी मर्र को गोली मारने का आके या फिर उसको आरेस्ट करने का आके वो कानूने पराद नहीं है तो section 23 इसी वारे में बात करता है wrongful loss and wrongful gain के बारे में इसमें बहुत अच्छा case है जिससे आपको पूरा समझ आएगा के अन मीमा वर्से स्टेट ऑफ राजस्थान यह मिल जाएगा आपको AIR 1957 SC 369 में अब इसमें क्या होता है कि Air Force Academy जोदपूर राजस्थान का एक कैड़ेट एक अपना एक एयर क्राफ्ट ले जाता है बिना authorization के जिसके उसा authorization नहीं थी और इंडिया से उठागे वो पाकिस्तान में रेंड करवा देता है 14 माई 1962 में वो जाता और 17 माई 1962 में उसे पकड़ेगे वापिस लियाते तो उसे उस पर थेफ्ट का केस लगाते है चोरी का केस जो 379 IPC में है कि थेफ्ट किया था उसने अब इसमें क्या होता है इसमें wrongful gain और रिंग फॉर रॉंग फॉल लॉस किसका हुआ रॉंग फॉल गे इसका हुआ है इसका रॉंग फॉल लॉस हुआ जो अंडिया की गवर्मेंट है इसका एयर क्राफ्ट चाहे दो दिन के लिए चाहे तीन दिन के लिए पर गया चोरी मतलब किसी किसी तरीके से ले गया तो इसको सजा मिली और ये पूरी तरीके से एक्स्प्लेइन केता है सेक्शन 23 को